हमारे साथ मौजूद हैं बटुकनाथ मंदिर के पुजारी जी, जो हमको बताएंगे कि इस श्रीयंत्र के बारे में कि ये श्रीयंत्र कितना पुराना है। आइए बात करते हैं इस मंदिर के पुजारी जी से। पुजारी जी, ये श्रीयंत्र जो है ये कितने वर्ष पुराना है और इसकी क्या महिमा है?
ये बहुत प्राचीन यंत्र है। आदि शंकराचार्य के हाथ का स्थापित यंत्र है। आज हमें इसकी पूजा करने से सब मनोकामनाएं सिद्धि पूरी होती हैं। आज हमें इसीलिए इसके स्थान के जो शिष्य हैं वो विधिवत यहाँ पूजन करने आते हैं।
यहाँ पे माता रानी का एक मंदिर है, वो अधिष्ठात्री देवी कही जाती है श्री यंत्र की, उनके बारे में क्या कहना है?
उनके ये कलकत्ता काली मठ पीठाधीश्वरी जया पीठ है, उनकी पूजा करने को आते हैं इस स्थान के चेले।
ये बटुकनाथ मंदिर में स्थापित यह श्रीयंत्र जो आप देख रहे हैं, इसकी महिमा लगभग बारह सौ वर्ष पुरानी है। कहते हैं कि आदि गुरु शंकराचार्य ने इसको यहाँ पे स्थापित किया था। आइए इस श्रीयंत्र के बारे में और जानते हैं इतिहासकार अमित तिवारी जी से। अमित जी, इस श्रीयंत्र की और क्या महिमा है, आप बताएं, ये कब कब यहाँ पे लोगों का आना होता है?
यह श्रीयंत्र विलक्षण श्रीयंत्र है। समस्त संसार में इसके समकालीन दूसरा कोई श्रीयंत्र इस समय मौजूद नहीं है। यह वैदिक श्रीयंत्र आदिगुरु शंकराचार्य की वैदिक धरोहर का हिस्सा था। आज से 1200 वर्ष पूर्व आदिगुरु शंकराचार्य ने सोलह प्रवास के दौरान इस श्रीयंत्र को अभिमंत्रित करते हुए स्थापित किया था। इस श्रीयंत्र से जुड़ी जो श्री विद्या होती है, उसकी जो दे अधिष्ठात्री जो देवी होती हैं वो जया त्रिपुर सुंदरी हैं।
उत्तर प्रदेश के कासगंज की सोरों तीर्थ नगरी अपने आप में बहुत सारी धरोहरें संजय हुए हैं। उन्हीं धरोहरों में से एक है कासगंज के सोरों तीर्थ नगरी का ये बटुकनाथ मंदिर, जिसमें लाखों वर्ष पुराना गृद्धवट मौजूद है। बट सर, कितनी वर्ष पुराना है और इसकी क्या महिमा है?
हमारे विश्व में, हमारे जो विश्व सृष्टि में चार वट वृक्षों की महिमा का उल्लेख मिलता है, जिनके नीचे वेद, उपनिषद और पुराणों की रचना हुई। उसमें जो सबसे प्राचीन जो वट वृक्ष है उसे गृद्ध वट का कहा जाता है। वो सतयुग काल से स्थापित है। ये वो गृद्ध वट मौजूद है जिसके नीचे वेद, पुराण, उपनिषदों की रचना हुई।